हाय फ्रेंड्स, मैं Manish, स्वागत है आपका आज के इस नई वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ Toyota Corolla altis के rear brake pad किस तरीके से आपको रिप्लेस करने हैं, बहुत ही शॉर्ट तरीके से, और स्पेशल टूल को किस तरीके से यूज करके आप इसके brake pad को चेंज कर सकते हैं। तो करते हैं आज की इस वीडियो को स्टार्ट, जो कि है Toyota Corolla altis. तो जैसे कि ये कार है Toyota Corolla Altis, Toyota Corolla Altis, और इस कार में बेसिकली फ्रंट और रियर दोनों, और मतलब एक तरीके से मैं कहूँ तो चारों व्हील्स में इसमें डिस्क ब्रेक पैड हैं। और अभी हम यहाँ पर इसके जो राइट साइड का व्हील था उसके brake pad हमने ऑलरेडी पहले ही चेंज कर दिए हैं, यानी कि इस वाले व्हील के हमने ऑलरेडी अभी brake pad पहले ही चेंज कर दिए हैं। और यहाँ पर जो हमने brake pad यूज किए हुए हैं वो किए हुए हैं इस बॉक्स पैकिंग के, टोयोटा बॉक्स पैकिंग में। ओके, तो यहाँ पर अभी हमने इसके राइट साइड के जो brake pad थे वो चेंज कर दिए हैं। तो अभी हम आपको बताने वाले हैं किस तरीके से आप इसके brake pad यानी कि rear brek pad इसको किस तरीके से आप रिप्लेस कर सकते हैं, क्योंकि सिंपल सा तरीका है फ्रंट brake pad को रिप्लेस करने का, लेकिन रियर में थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, उसको किस तरीके से आपको रिप्लेस करना है वो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको जैक कार को लिफ्ट करना है जैक लगा करके। तो जैकिंग जो पॉइंट है वो इस जगह पर है। ओके, अभी हम व्हील को खोलेंगे। सबसे पहले व्हील को खोलने के लिए तो यहाँ पर आपको सबसे पहले व्हील को खोलने के लिए इक्कीस एम एम का सॉकेट यूज करना होता है। तो सबसे पहले हम इसके व्हील को खोलते हैं। तो सबसे पहले हमने इसके व्हील को निकाला बाहर। अब यहाँ पर अभी हम अगर आपको दिखाएं तो जैसे कि नॉर्मली सभी गाड़ी में होता क्या है कि ब्रेक शू पीछे की साइड में यूज किए जाते हैं, जिसको कंपनी ड्रम ब्रेक बोलती है, लेकिन यहाँ पर इसमें ब्रेक डिस्क यूज किए हुए हैं। और अभी हम यहाँ पर इसके डिस्क वगैरह में कोई भी ऐसा काम नहीं करने वाले हैं, यानी कि लेथ का कोई भी काम नहीं करेंगे। ओनली ये कार हमारे पास brake pad चेंज होने के लिए आई है, तो हमने सोचा क्यों ना एक छोटा सा वीडियो इसके लिए आपके ऊपर बना के आपको दिखाया जाए। तो यहाँ पर हम इसमें आपको बताने वाले हैं किस तरीके से आपको उसके फ्रंट brake pad जो है वो तो नॉर्मली हर कोई चेंज कर सकता है, लेकिन rear brek pad में काफ़ी प्रॉब्लम आती है चेंज करने में। तो उसके लिए आपको एक ये ट्वेल्व एम एम का बोल्ट दिया हुआ है जो कि इस साइड है, और दूसरा बोल्ट इस साइड है जो कि इसके नीचे की साइड में है। तो यहाँ पर आपको ये दोनों बोल्ट खोलने होते हैं। और ये है इसका ब्रेक पाइप, इसमें आपको कोई भी कहीं भी किसी प्रकार का कोई पाइप नहीं खोलना है, ना ही कोई हैंड ब्रेक केबल वगैरह आपको हटानी है। तो यहाँ पर अभी हम सबसे पहले इन दोनों बोल्टों को खोलते हैं। उसके लिए आपको यूज करना हुआ है ट्वेल्व एम एम का स्पैनर। तो ये दोनों बोल्ट आपको खोल देने हैं अच्छे से।
बोल्ट को ना हिसाब से रख, मिट्टी उट्टी पैसे लगा दो जैक पर दो। तो यहाँ पर अभी हमने जैसे कि इस साइड का ये एक बोल्ट खोल दिया है, सेकंड बोल्ट अभी हम इस जगह से खोल रहे हैं। तो ये हमने दोनों बोल्ट इसके खोले। अभी हम एक स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से इसके ब्रेक कैलिपर को बाहर हटाएंगे, ब्रेक डिस्क से। तो जैसे कि आपने देखा अभी हमने इसके ब्रेक कैलिपर है इसको अलग कर दिया है। और यहाँ पर अभी हम आपको पुराने ब्रेक पैड दिखा देते हैं। तो ये हैं इसके पुराने ब्रेक पैड, जो कि एक तरीके से बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं, क्योंकि यहाँ पर जो इसकी फ्रिक्शन लाइन है ये बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। और इसी तरीके से हमने इस साइड भी चेक किया तो ये भी इसकी फ्रिक्शन लाइन बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। और अभी हम यहाँ पर आपको बताएंगे किस तरीके से, क्योंकि ब्रेक पैड लगाने से पहले आपको क्या करना होता है, इसका जो पिस्टन है, जो कि ये ब्रेक पिस्टन है इसका कैलिपर के लिए, ये इस जगह पर है, ये आप इसकी हाइट देख सकते हैं। अब ये एक तरीके से पिस्टन इसका आधा बाहर निकला हुआ है, इसको हमें अंदर की साइड पुल करना होता है। और पुल हम एक किसी हैमर वगैरह से नहीं करेंगे, उसके लिए हमें यूज करने होंगे ये स्पेशल टूल, जो कि ये एक पुलर होता है, इससे ही हमें इस पिस्टन को अंदर दबाना होता है। क्योंकि नॉर्मली अगर किसी के पास स्पेशल टूल नहीं है तो आप किसी और स्पेशल टूल यानी अपने एक मैकेनिकली किसी और टूल को हाथ से बना करके इसको प्रेस कर सकते हैं, लेकिन ये होते हैं इसके स्पेशल टूल। तो बेसिकली ये एक तरीके से आप देख सकते हैं इसकी जो थ्रेड है वो बिल्कुल क्लॉकवाइज है। क्लॉकवाइज वाली जो थ्रेड होती है वो आपको यूज करनी होती है राइट साइड में, और जो एंटी क्लॉकवाइज, ये बेसिकली इसमें जो एंटी क्लॉकवाइज थ्रेड है ये आपको यूज करनी होती है गाड़ी के फ्रंट लेफ्ट साइड में। तो यहाँ पर हम लगाएंगे इसमें एंटी क्लॉकवाइज वाली, क्योंकि एक तरीके से इसमें उल्टी चूड़ियाँ हैं और जिस साइड सीधी चूड़ियाँ हैं वो इसके राइट साइड में फिटिंग की जाती है। तो उससे पहले आपको यहाँ पर लगाना होता है इस पार्ट को, इस पार्ट को आपको इस तरीके से इंस्टॉल करना है। और इसी पार्ट के ऊपर आपको ये एक बिट होती है, क्योंकि ये हर मॉडल के हिसाब से अलग अलग आती है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं ये अलग अलग टाइप की इसमें बिटें आई हुई हैं। ओके, ये देखिए, तो ये हर साइज़ का अलग अलग बिट का साइज़ है इसमें। और यहाँ पर टोयोटा के लिए रिकमेंडेड है वो ये वाला है, क्योंकि इसमें चार पॉइंट दिए हुए हैं। और इसका जो पिस्टन है, इस पिस्टन पे भी आपको यहाँ चार कट देखने को मिलते हैं। तो ये वाली जो बिट है ये आपको इसके पिस्टन पे इस तरीके से लगा देनी है। और जो एंटी क्लॉकवाइज वाला थ्रेड वाला ये बोल्ट है, इस बोल्ट को आपको इस तरीके से लगा देना है।
अरे ओ सारे ये वाला गेट खोल, उसमें रखूंगा दस नंबर का नट नया। अब इधर वाले बल्ले वाला नया नट दे यार।
दिख रहा तुझे? और अब आपको इसको अच्छे से पहले इसके जो सब यानी कि ये जो ब्रैकेट है, इस ब्रैकेट को कैलिपर से अच्छे से टच कर देना है इस तरीके से। ओके, और अभी आप क्या करेंगे, इसको इस साइड खोलेंगे खोलेंगे तो ये पिस्टन अंदर की साइड पुल होगा।
देख कहाँ जल्दी है कभी।
तो अभी हम इसको इस तरीके से रोटेट करेंगे, ये देखिए, ठीक है।
ठीक है, आप हाथ
अब ये इसको इस तरीके से रोटेट करते जाना है आपको, और आप देखेंगे ये जो पिस्टन है अंदर की साइड पुल होता जाएगा। ये एक तरीके से देखिए अंदर की साइड में अब एक तरीके से पुश हो रहा है क्योंकि ये अंदर की साइड जा रहा है।
टेढ़ा मत करो, टेढ़ा मत करो।
तो इसको इस तरीके से ही आपको रोटेट करते जाना है, और आप देखेंगे जो पिस्टन है वो अंदर की साइड बैठता चला जाता है अंदर, क्योंकि मैनुअली आप इसको किसी स्क्रू ड्राइवर से नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जब भी आप ब्रेक लगाते हैं तो ये पिस्टन जो है निकलता तो बाहर ईजिली इसी तरीके से, घूमता नहीं है निकलते टाइम, लेकिन जब ये आपको अंदर बैठाना होता है तो अंदर के लिए आपको रोटेट करके ही बैठाना होता है। भाई ये देखिए, ये स्पेशल टूल की हेल्प से ये ईजिली आप कितने आराम से इसको बैठा सकते हैं, और ये फुल लॉक हो चुका है। और अब आप इसको अच्छे से कितना भी जोर लगाएंगे लेकिन ये अब रोटेट नहीं होगा। अब आपको पुलर दोबारा से फिर से निकाल देना है। तो जैसे कि अभी हमने इसका जो पिस्टन था उसको बैठा दिया है, अब हमारी बारी है इसको पिस्टन के पुलर को निकालने की। तो इसको इस तरीके से रोटेट करके आपको इस पुलर को हटा देना है। तो ये था इसका स्पेशल टूल, जो कि इस तरीके से आप किसी भी नॉर्मली जो rear brake pad आपको चेंज करने में प्रॉब्लम आती है, नॉर्मली महिंद्रा की एक्स यू वी में भी काफ़ी प्रॉब्लम आती है brake pad वगैरह चेंज करने के लिए, तो आप ये स्पेशल TOOL KIT use कर सकते हैं। ये हमने आप देखिए इसका जो ब्रेक पैड का पिस्टन था बिल्कुल लेवल से आ चुका है, और इसके ऊपर अब हम यहाँ पर फिटिंग करके क्लीनिंग करके इसमें न्यू ब्रेक पैड, तो ये है इसके न्यू ब्रेक पैड। तो यहाँ पर आप इसकी थिकनेस चेक कर सकते हैं और इस ब्रेक पैड की भी थिकनेस चेक कर सकते हैं। तो ये ब्रेक पैड बिल्कुल ख़राब हो चुके थे, अभी हम ये नए ब्रेक पैड इंस्टॉल करेंगे, इसको क्लीनिंग करके इस पूरे एरिया को, और फिर फिटिंग करेंगे वापस से इसका ब्रेक कैलिपर। तो यहाँ पर अभी हम ब्रेक क्लीन एक तरीके से अगर हम इसको क्लीन करेंगे तो ये हम यहाँ पर यूज करेंगे ब्रेक क्लीनर, जो कि ब्रेक डिस्क के लिए होता है। तो इसको आपको इस जगह पर स्प्रे कर देना है और स्प्रे करके अच्छे से क्लीन कर देना है। ओके, अभी हम इसको अच्छे से क्लीन करेंगे और फिर फिटिंग करेंगे इसके ऊपर न्यू ब्रेक पैड। अभी हमने इसकी ब्रेक डिस्क को अच्छे से क्लीन कर लिया और अभी ये न्यू ब्रेक पैड इसमें फिटिंग करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले जो ब्रेक पैड लगाना होता है वो ये वाला लगाना होता है, क्योंकि ये इसमें ब्रेक इंडिकेशन दिया हुआ है। एक तरीके से जब भी ब्रेक पैड वियर हो जाएगा, पूरा ख़त्म हो जाएगा, तो ये जो पत्ती है ये ब्रेक डिस्क से टच हो जाती है और गाड़ी में आवाज़ आने। ये आपको अच्छे से लॉक में बैठाना है। ओके, इस तरीके से तो आप देख सकते हैं ये इस तरीके से बैठ गया है ब्रेक पैड। और इसी स्टेप से अभी हम ये इसके आगे वाला ये ब्रेक पैड है इसको भी फिटिंग कर देते हैं। तो नॉर्मली आपको यहाँ पर इस लॉक पे टच करना है और इसको इस जगह इस लॉक में फिटिंग करना है। और इसके बाद आप लगा देते हैं इसका ब्रेक कैलिपर।
और जो हमने इसके खोले हुए थे दो बोल्ट, वो हैं ये दो बोल्ट, इन दोनों बोल्टों को भी लगा देते हैं। तो ब्रेक पैड जिस तरीके से अभी हमने इस साइड के ब्रेक पैड replace किए हैं, सेम वही प्रोसीजर से हमने उस साइड के ब्रेक पैड replace किए थे। तो वीडियो में मैंने एक ही साइड के ब्रेक पैड कवर किए हैं क्योंकि प्रोसीजर दोनों साइड का सेम है, बस ओनली थ्रेड का फ़र्क है। इस साइड के ब्रेक पैड आपको चेंज करने के लिए एंटी क्लॉकवाइज घुमाना होता है, लेकिन उस साइड के ब्रेक पैड चेंज करने के लिए आपको क्लॉकवाइज घुमाना होता है। यानी कि अगर सीधे हाथ का राइट हैंड साइड है तो आपको सीधे हाथ वाली चूड़ी वाला जो स्टेड है यानी कि इस पार्ट को लेना है। अगर आपका लेफ्ट साइड का है तो लेफ्ट साइड के लिए, लेफ्ट साइड व्हील के लिए एंटी क्लॉकवाइज वाला यानी कि उल्टे हाथ वाला। ओके, तो अभी हमने ये दोनों बोल्ट इसके टाइट कर दिए, ये दोनों बोल्ट टाइट हो चुके हैं परफेक्टली। और जिस तरीके से अभी हमने इसका जो व्हील खोला हुआ था यानी टायर खोला हुआ था, तो वापस उसी तरीके से इसके टायर को फिटिंग कर देते हैं। ओके, और जैसा कि हमने इस साइड के जैसे ब्रेक पैड चेंज किए, सेम प्रोसीजर मर्सिडीज़ वगैरह का भी रहता है, बी एम का भी रहता है, ऑडी का भी रहता है, सेम ही प्रोसीजर है। ओके, तो अभी हम सबसे पहले जिस तरीके से हमने इसका जो व्हील था वो खोला हुआ था, इसके व्हील को भी लगा देते हैं। तो व्हील के लिए जो आपको सॉकेट यूज करना है वो मैंने आपको बता दिया है, ट्वेंटी वन एम एम का सॉकेट आपको यहाँ पर यूज करना होता है। इक्कीस नंबर का गोटी आपको यहाँ पर यूज करना होगा। और ये बोल्ट भी अभी हम टाइट कर देते हैं और फिर एक छोटी सी टेस्ट ड्राइव लेके आपको ब्रेकिंग भी चेक कराएंगे, क्योंकि हमने यहाँ पर जो पिस्टन दबाया था उसके बाद हमें ब्रेक को पंप करना होता है चार से पाँच बार। तो ब्रेक पैड फाइनली रिप्लेस हो चुके हैं। तो सेम प्रोसीजर था इस साइड के लिए भी और इस साइड के लिए भी, तो सेम ही प्रोसीजर है। अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप रहता है ब्रेक पैड चेंज करने के बाद, वो रहता है आपको ब्रेक ऑयल चेक करना, क्योंकि अगर ब्रेक ऑयल कम होता है तो उसको आपको टॉपअप करना होगा। पकड़। तो ब्रेक ऑयल चेक करने के लिए आपको यहाँ पर इस कवर को हटाना होगा और ये इस जगह से आप इसके कैप को खोल करके ब्रेक ऑयल चेक कर सकते हैं। ब्रेक ऑयल बिल्कुल ओके है, पूरा है लेवल, बिल्कुल भी कम नहीं है। वापस से हम इसके कवर को लगा देते हैं।
तो यहाँ पर अभी हमने इसका ये कवर है इसको भी लगा दिया है परफेक्टली। और अब जो नेक्स्ट स्टेप है वो है गाड़ी में ब्रेक को टेस्ट करने का। तो गाड़ी को टेस्ट ड्राइव से ले जाने से पहले आपको अच्छे से ध्यान रखना है। सबसे पहले ब्रेक पेडल है उसको प्रेस करना होगा आपको कार को स्टार्ट करके। कार स्टार्ट की और आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ब्रेक पेडल पूरा प्रेस किया हुआ, पेडल बिल्कुल अंदर जा चुका है। ओके, अब मैं दोबारा छोड़ता और ये देखिए तीसरी बार में पेडल पंप करने पे पेडल हार्ड हुआ। ये तो पहली बार में फर्स्ट टाइम पे पेडल जो है पूरा डाउन हो गया था। ओके, तो अब देखिए पेडल बिल्कुल ओके है, अब ब्रेक पेडल बिल्कुल ओके है और कार में ब्रेक वाली कहीं भी कैसी भी कोई मालफंक्शन इंडिकेशन लैम्प नहीं है। चेक लाइट आ रही है, उसके लिए अभी हम स्कैनर लगा के इसके चेक लाइट को भी ऑफ करेंगे और एक छोटी सी टेस्ट ड्राइव लेके आपको चेक कराएंगे ब्रेक में अब कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो हैंड ब्रेक भी चेक कर लेते हैं, तो हैंड ब्रेक भी बिल्कुल ओके है। ओके, तो ये सिंपल सा स्टेप था इसके ब्रेक पैड चेंज करने का। बाकी का चेक लाइट हम इसमें scan tool लगा के हटा देंगे। बाकी का चेक लाइट ब्रेक की वजह से नहीं आ रही है, ब्रेक वाली इंडिकेशन लैंप अलग आती है, वो बिल्कुल ओके है। हैंड ब्रेक वगैरह भी ओके है, हैंड ब्रेक का वार्निंग लैम्प भी काम कर रहा है। ये देखिए यहाँ पर हैंड ब्रेक जैसे ही डाउन करते हैं हैंड ब्रेक की लाइट ऑफ। ओके, अदरवाइज अभी हम इसकी टेस्ट ड्राइव लेंगे, चेक करेंगे, परफेक्ट ओके। तो तो मेनली जो इस वीडियो में मेरा मकसद था आपको बताने का वो यही था कि आप इसके rear brake pad किस तरीके से इजी वे में रिप्लेस कर सकते हैं, यानी कि बहुत ही सिंपल से शॉर्ट तरीके से। इसके लिए आपको एक स्पेशल टूल की रिक्वायरमेंट होती है जो मैंने आपको वीडियो में शो किया था। क्योंकि नॉर्मली होता क्या है, अगर आप मैनुअली कुछ प्लायर से या किसी और तरीके से भी करना चाहें कर सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा लॉन्ग टाइम जाता है, काफ़ी समय लगता है उस प्रोसीजर को अपनाने में, क्योंकि उसमें काफ़ी टाइम वेस्ट होता है। ये थोड़ा शॉर्ट टाइम में तुरंत ही काम होता है, जल्दी काम होता है और एक तरीके से सेफ भी है। ओके, कहीं कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं आती है इस कंडीशन में। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं जल्दी नई वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Manish car technology. जय हिंद, वंदे मातरम।